मैथमेटिक्स अगर आप पढ़ रहे हैं, चाहे ज़ीरो लेवल में हो या चाहे जितने भी कॉम्पिटेटिव लेवल की तैयारी कर रहे हो, किसी भी लेवल पर आप हो उससे मतलब नहीं है, मगर अगर आपको प्लस माइनस मल्टीप्लाई और Divide करना अच्छी तरह से नहीं आता है, उसके बेसिक कंसेप्ट अगर आपको अच्छी तरह से क्लियर नहीं है, तो आप मैथ्स चाहे जितने हाई लेवल पर पहुंच जाए, आपकी मैथ्स किसी भी तरह से इंप्रूव नहीं हो सकती है। तो इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं bodmas के रूल को, जिसमें हम आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन करेंगे कि प्लस माइनस मल्टीप्लाई और Divide के साइन एक साथ अगर दिए हों तो उनमें से सबसे पहले किसे सॉल्व किया जाता है, उसके बाद किसे किया जाता है। ये आप क्रम इस वीडियो में सीखेंगे कि सबसे पहले किसे करें, उसके बाद किसे करें। यही चीज़ आपको bodmas के रूल में बताई जाती है। तो अगर bodmas के रूल को डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल JAK SIR में। तो आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है जिसमें आपको प्लस माइनस मल्टीप्लाई और Divide सभी तरह के सिंबल दिए गए हैं। इस क्वेश्चन में आप मैथमेटिक्स पढ़िए, चाहे जीरो लेवल पे हो चाहे किसी भी लेवल पे हो, आपको प्लस माइनस मल्टीप्लाई और Divide इन्हीं चार ही सिंबल को ही ऑपरेट किया जाता है मैथमेटिक्स में। ये चीज़ आप जान लीजिए और हमेशा के लिए मान लीजिए। तो आपके लिए ये चार सिंबल दिए गए हैं, लेकिन आपको ये भी अच्छी तरह से मालूम होना चाहिए कि सबसे पहले आप इसमें क्या चीज़ किस चीज़ को सॉल्व करेंगे। आप मल्टीप्लाई को सॉल्व करेंगे या आप माइनस को या प्लस को या Divide को, ये आपको मालूम नहीं होगा तो आपका सवाल हमेशा गलत आएगा इसका आंसर। तो आपको इसे जानने के लिए एक तरीका होता है जिसे एक रूल कहा जाता है, एक नियम कहा जाता है, और उस नियम का नाम है bodmas. तो bodmas की सिर्फ आप स्पेलिंग याद कर लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको किसे सबसे पहले सॉल्व करना है। तो bodmas की स्पेलिंग है, यहाँ पे आप देख लीजिए, बी होती है, ओ होती है, डी होती है, B O D bod, M A S bodmas. आपके मुंह से जिस तरह से निकलता है वैसे ही आप लिखते चले जाइए, बस इतनी आसान स्पेलिंग है इसकी, B O D M A S। इसका मतलब क्या है ये जान लीजिए। बी का मतलब होता है ब्रैकेट। तो इस वीडियो में हमने ब्रैकेट वाले क्वेश्चन नहीं लिए हैं, अगर आप हमें कमेंट करके बताएंगे तो हम आपके लिए ब्रैकेट वाले क्वेश्चन भी लेकर आएंगे, उसमें हम आपको बताएंगे किस तरह से इस रूल को लगाया जाता है उसमें। तो यहाँ पे आपको दिया गया है ब्रैकेट, यानी कि सबसे पहले आपको अगर क्वेश्चन में होता तो आप ब्रैकेट के अंदर वाली चीज़ को ही सॉल्व करते। मान लीजिए कोई ब्रैकेट लगा हुआ है इस तरह से और बाहर भी कोई नंबर लिखा हुआ है, तो सबसे पहले आप ब्रैकेट के अंदर ही सवाल को सॉल्व करेंगे। जब ये पूरा सॉल्व हो जाएगा तो ये ब्रैकेट हट जाएगा, उसके बाद जो बाहर बचा है और अंदर बचा है उन सबको मिला के आप सॉल्व करेंगे। तो ब्रैकेट का मतलब ये होता है, यानी कि सबसे पहले आप ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। और ओ का मतलब होता है का। अब ओ का हिंदी में मतलब होता है क्या होता है, मतलब इसका होता है का, तो आप इसका मतलब का जानिए, इसका मतलब ओ एफ ऑफ जानिए। और डी का मतलब होता है Divide, ये आपको मालूम होना चाहिए। एम का मतलब मल्टीप्लाई, ए का मतलब एडिशन यानी जोड़, और एस का मतलब सब्ट्रैक्शन यानी कि घटाना। यानी कि आपको इसी क्रम में इसको सॉल्व करना है तभी आपका आंसर सही आएगा। यानी सबसे पहले आप Divide सॉल्व करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई, उसके बाद प्लस, उसके बाद माइनस को सॉल्व करेंगे। बस यही रूल होता है। इस स्पेलिंग को आप याद रखिए तो आपको ये हमेशा याद रहेगा। तो आइए हम इसको bodmas के रूल के हिसाब से इसको सॉल्व करके देखते हैं कि किस तरह से इसका आंसर सही आएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बी ओ डी यहाँ छोटा सा लिख दे रहे हैं ताकि हमें देखने में आसानी रहे। B O D M A S, BODMAS, B O D M A S, ये स्पेलिंग होती है। यहाँ इसका मतलब Divide, मल्टीप्लाई, ये प्लस और ये माइनस। तो सबसे पहले Divide को सॉल्व करेंगे तो हम बाकी सवाल को वैसे ही उतार ले रहे हैं, दो बटे तीन प्लस वैसे ही लिख देंगे, सात बटे चार वैसे ही लिख देंगे। उसके बाद हमें सबसे पहले अपने सवाल में क्या सॉल्व करना है, Divide. ब्रैकेट होता तो करते, ब्रैकेट है नहीं, तो सबसे पहले Divide करेंगे। Divide दिया है तो Divide के सिंबल को हम यहाँ से हटाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ मल्टीप्लाई का निशान लगा देते हैं। अगर यहाँ पे लिखा होता, यहाँ पे लिखा होता इस पूरे नंबर की जगह एट लिखा होता और यहाँ पे Divide होता टू होता, तब तो आप सिंपली इसको Divide कर देते और कितना आंसर आता है इसको सॉल्व करके चार आ जाता, तो आप कर देते। लेकिन अगर इस तरह से दिया गया है, फ्रैक्शन में दिया गया है, भिन्न में दिया गया है, तो आप Divide के सिंबल को तुरंत हटा के यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगा दीजिए और उसके बाद जो नंबर दिया गया है तीन बटे आठ, इस नंबर को पलट दीजिए, तो ये हो जाएगा आठ बटे तीन हो जाएगा। तो ये आ जाएगा जब Divide का साइन हटेगा, अगर फ्रैक्शन में दिया हो तब। उसके बाद माइनस लिखेंगे, फिर सात बटे पाँच लिखेंगे, फिर मल्टीप्लाई दिया है मल्टीप्लाई लगाएंगे, तीन बटे चार लिख देंगे। उसके बाद आपके इसमें रूल में दिया गया है Divide के बाद मल्टीप्लाई को सॉल्व कीजिए, तो मल्टीप्लाई यहाँ पे दिया गया है, यहाँ दिया गया है, इसको हम सॉल्व करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। अगर आप इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं आठ बटे तीन माइनस सात बटे पाँच, तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। आपको सबसे पहले इसको सॉल्व करना है, यानी ये वाला साइन लगा है तो इसके अगल बगल के नंबरों को सॉल्व करना है, इसके अगल बगल के नंबरों को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे कटता अगर तो काट देते, कट नहीं रहा है तो वैसे ही मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ जैसे लिखा है दो बटे तीन वैसे ही लिख देंगे, प्लस लगा हुआ है प्लस लगा देंगे, ये अगर कट रहा है तो काट देंगे, चार एक कम चार, चार दूना आठ, ये कट गया। अब यहाँ दो बचा और नीचे कुछ कटेगा नहीं तो दो का सात में मल्टीप्लाई करेंगे, सात दूना चौदह हो जाएगा, नीचे तीन बचा है तीन लिख देंगे, फिर माइनस लगाए माइनस लगा देंगे। यहाँ पे अगर ऊपर नीचे कुछ कट सकता है तो काटते, नहीं कट रहा है तो कोई बात नहीं, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए और नीचे नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए। सात तिया हो जाएगा इक्कीस और नीचे हो जाएगा चार पंजे बीस। तो इस तरह से सॉल्व होके आ गया। अब आपका Divide खत्म हो गया, मल्टीप्लाई खत्म हो गया। उसके बाद दिया है प्लस, यानी कि आपको अब इसमें plus वाले जो भी साइन है उसे सॉल्व करना है। इस नंबर के आगे कोई साइन नहीं है तो आप अपने मन से मान लीजिए इसके आगे प्लस का निशान लगा हुआ है, तो ये भी प्लस में है और ये भी प्लस में है, तो इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे और इन दोनों के नीचे नंबर सेम दिया गया है, तो इस तरह के नंबरों को सॉल्व किस तरह से किया जाता है, नीचे वाले नंबर को एक बार लिख दीजिए, दोनों में दिया गया है तो एक बार लिख दीजिए और ऊपर दोनों नंबरों को जोड़ दीजिए, चौदह और दो हो जाएगा सोलह। तो ये सॉल्व होके इस तरह से ये आ गया। उसके बाद माइनस दिया है, माइनस लगा देंगे, इक्कीस बटे ट्वेंटी लिख देंगे। अब इसको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे, इन दोनों नंबर जो नीचे तीन दिया है और ट्वेंटी दिया है, इन दोनों का L C M लेंगे, उसके बाद लिखेंगे। यहाँ सेम नंबर था तो सिर्फ एक बार लिख दिया, लेकिन यहाँ पे अलग अलग नंबर है तो हम इसको लाइन खींचेंगे और इन दोनों नंबरों का L C M लेकर यहाँ पर लिखेंगे। L C M लेना अगर आपको नहीं आता है तो उसकी वीडियो चैनल पर अवेलेबल है, आप चैनल पर जाकर L C M की वीडियो देख लीजिएगा, उसमें L C M और hcf दोनों ही बताया गया है कि किस तरह से निकाला जाता है। तो आप इन दोनों का L C M लेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी। अब सिक्सटी यहाँ पे L C M आ गया। उसके बाद आप क्या करेंगे, इस तीन को इसके नीचे रखेंगे और Divide करेंगे, यानी सिक्सटी को थ्री से Divide करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा। अब ट्वेंटी का ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वाले नंबर से, तो सोलह में ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ बीस आ जाएगा। उसके बाद माइनस लगाए तो माइनस लगा देंगे। फिर ये वाले ट्वेंटी को, ये जो नंबर लिखा है इसको इसके नीचे रखेंगे, एक बार इस नंबर को नीचे रखा, अब इस वाले नंबर को इसके नीचे रखेंगे और Divide करेंगे। जब सिक्सटी को ट्वेंटी से Divide करेंगे तो आएगा थ्री, और थ्री का ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन का थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री आ जाएगा। अब इसको आप घटा दीजिए, इसके आगे प्लस का निशान है, इसके आगे माइनस का निशान है तो घट जाएगा। इसको घटाएंगे तो आ जाएगा दो सौ सत्तावन, दो सौ सत्तावन बटे सिक्सटी आ जाएगा। अब इसके आगे निशान प्लस का लगेगा या माइनस का, जो नंबर बड़ा होता है और उसके आगे जो निशान होता है वही लगाया जाता है। सिक्सटी थ्री और तीन सौ बीस में बड़ा नंबर ये वाला है और इसके आगे प्लस का साइन है तो यहाँ प्लस आपका मन है तो लगा सकते हैं, नहीं मन है तो कोई बात नहीं लगाने की, क्योंकि अगर कोई भी निशान नहीं लगा हुआ है तो आप अपने मन से मान लीजिए उसके आगे प्लस का निशान लगा हुआ है, लेकिन अगर माइनस आता तो माइनस लगाना ज़रूरी होता है। तो ये अगर आपके दिमाग में कोई सवाल हो तो अपनी राय हमें कमेंट के माध्यम से हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हम आपकी ज़रूरत के हिसाब से बेहतर से बेहतर वीडियो ला सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। मैं फिर हाजिर होऊंगा एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बने रहिए JAK SIR के साथ।